बेटी रिधिमा कपूर के मुंबई पहुचते हैं रिशी कपूर के क्रिया करम से शंबंधित पूजा को किया जा रहा है नितु कपूर बेटे रिधिमा कपूर को रविवार को अलग-अलग पूजा वो करमकांड और बान गंगा के घाट पर देखा गया बताया जा रहा है कि परिवार ने हां रिशी की अस्थिया विस्सजित की है यहीं नहीं रविबार को ही रिशी कपूर की प्रातना शबा भी रखी गई बाद में सामने आए एक वीडियो में नीतू, रणबीर और रिदिमा को एक घाट किनारे पूजा करते देखा गया वहाँ पर वे तीनों पंडितों से घीरे थे, तीनों ही मुँपर मास्क लगाये पूजा कर रहे थे रिशी कपूर के प्रेयर मीट के इस तस्बीर पर सोशल मीडिया वजय सुने याद करते हुए शरंधाजले देते हुए दिखाई दे रहे है वहें इसके अलावा लोग भगवान से रिशी कपूर के परिवार को हिम्मा देने की कामना भी कर रहे है जबकि बारगंगा घाट से आये इस वीडियो में कहा जा रहा है कि रडवीर के दोस्त आयान मुखर जी और आलिया भट यहाँ पहुँचे थे बता दे कि रिशी कपूर काफी समय से केंसर से जूज रहे थे 29 अप्रेल को अचानक उनकी तबियत खराब होने पर उन्हें अस्पताल में भरती कराय जाने की चर्चाएं हुई वहें इसके दूसरे हैं 30 अप्रेल को रिशी कपूर के निधन की खबर ने सब को गहरा शादमा दे दिया इनके निधन के बाद उनकी बेटी दिल्ली में फंशी रह गई लोगडाउन के चलते वो पहुँच नहीं पाए थी दो दिन बाद जब वो दिल्ली में से मुंबई पहुची तो इनका अर्थी जो अर्थी बिसर्जन है वो किया गया देखें वीडियो च Чझी बाद दिल्ला kनलंब पहाः देखें पहुची ड horiz से मुंबव turning इनका भी चाहे पहाँते दिल्ली रह के चलते वह से philosophy झाल झाल झाल